हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं हमारा यूटूब चैनल चोपडा नीट इंफोर्मेशन और मैं हूँ हरसाई चोपडा नीट का एप्लिकेशन फोर्म 2 दिसंबर 2019 से ओपन होकर 6 जनवरी 2020 को क्लोज हुए थे इसी बीच इंटरनेट की काफी प्रोब्लम हुई थी किसी किसी स्टेट में तो इंटरनेट की सेवा काफी दिनों तक बातित हुई थी इस कारण काफी स्टुडेंट नी 2020 का एप्लिकेशन फोर्म कम्पलीट करने से वन्चित रह गए थे किसी किसी student का तो payment bank account से कट गया था मगर NTA तक पहुंचा ही नहीं इस कारण उनका application form complete नहीं हो सका तो NTA ने उन candidate के लिए form दुबारा से open करने की planning की है जिनका step 1 complete हो चुका है इस विशह पर NTA ने need की website पर एक public notice डाला है इसमें लिखा है कि काफी सारे candidates जिनका application process complete नहीं हो पाया है इनकी request को ध्यान में रखते हुए इन candidate को एक और अंतिम अवसर दिया जा रहा है जिन्होंने step 1 complete कर लिया है और need 2020 का registration complete कर लिया है ऐसे candidate 3 फरवरी 2020 से 9 फरवरी 2020 के बीच अब step 2, step 3 और step 4 complete कर पाएंगे step 2 में application form fill करना है step 3 में image upload करना है scan करके और step 3 में payment clear करके फिर confirmation page का print लेना है तो इस परकार का ये public notice NTA ने need की website पर डाला है तो दोस्तो इसमें वही candidate अपना application form complete कर सकते हैं जिन्होंने need 2020 के लिए registration तो कर दिया था मगर आगे का step complete नहीं कर पाए थे इसमे candidate new registration नहीं कर सकते तो ये जानकारी थी जो candidate need 2020 का application form फिल करने की दुबारा से NTA ने opportunity दी है तो आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करके बैल आइकोन प्रेस करें वीडियो को like वे ज्यादा ज्यादा शेयर करें मिलते हैं नए जानकारी के साथ में नए वीडियो में तब तक लेते हैं आपसे विदा जैहिंद झापनानी जाओकितं ले यह हैं जил कि करेंसे हुआ हो में तेयर को साथ आपसे प्रेसं